दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ top two HyperOS and MIUI की थीम्स के बारे में। काफ़ी अमेजिंग दो थीम्स बताऊंगा। फर्स्ट वाली थीम आपको Itachi Uchiha के ऊपर देखने को मिलेगी, सेकंड वाली थीम आपको Onepiece के ऊपर देखने को मिलेगी, D Luffy के ऊपर। एंड एक आपको बोनस थीम भी बताऊंगा जिसमें कि काफ़ी अच्छे कंट्रोल्स देखने को मिलेंगे। तो आप देख सकते हो फर्स्ट वाली थीम में आपको कंट्रोल पैनल कुछ ऐसा देखने को मिलेगा एंड कंप्लीट यहाँ पे सिस्टम यूआई भी चेंज हो जाएगी। अब देखो अगर आप कस्टमाइजेशन पसंद करते हो तो आज मैंने अपने सेकंड चैनल कस्टमाइज जोन पे एक बहुत ही अमेजिंग मदारा उचिहा का सेटअप अपलोड कर दिया है, जो कि आपको आई बटन में वीडियो मिल जाएगी, जाके वॉच कर सकते हो, काफ़ी अमेजिंग वीडियो है। अब देखो इस वीडियो की बात करते हैं तो यहाँ पे मैंने कुछ इस टाइप का Itachi Uchiha का वॉलपेपर अप्लाई कर रखा है, उसी के साथ आपको कुछ ऐसे विजिट देखने को मिलती है। अब देखो विजिट में आपको काफ़ी अच्छे आइकन्स देखने को मिल जाता है जो कि न्यू आइकन्स है एंड रेड वाइट कलर का आपको कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है। काफ़ी अच्छे आइकन पैक आपको देखने को मिल जाता है। अब देखो बात करें यहाँ पे कंट्रोल पैनल के बारे में तो आप ऑन करोगे आपके सामने कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हो Itachi Uchiha की कुछ इस टाइप से आइस देखने को मिलती है एंड यहाँ पे भी एक वॉलपेपर देखने को मिलता है। अभी देखो आपको यहाँ पे जो टोगल्स देखने को मिलता है, अब यहाँ पे अगर डाउन करते हो तो ऑपेसिटी ब्लैक एंड वाइट हो जाती है एंड अप करते हो तो कलरफुल आपको देखने को मिलता है एंड कंप्लीट टोगल्स आपके सामने यहाँ पे चेंज देखने को मिलेंगे। कंट्रोल पैनल की बात करें तो कुछ ऐसा आपके सामने देखने को मिलेगा। साथ ही आपको जो टॉप में स्टेटस बार देखने को मिलता है वो भी काफ़ी ज़्यादा सुपर्ब है। अब देखो यहाँ पे बात करें सिस्टम यूआई के बारे में तो आप ऑन करोगे आपके सामने कुछ ऐसी देखने को मिलेगी। यहाँ पे टॉप में आप वॉलपेपर देख सकते हो, बहुत ही अमेजिंग क्वालिटी आपको देखने को मिलती है एंड कंप्लीट यहाँ पे लेआउट आपके सामने चेंज हो जाएगा। उसी के साथ अगर आपके स्मार्टफोन में MIUI dialer है तो यहाँ पे ये भी चेंज हो जाएगा। डिफरेंट टाइप का कीपैड देखने को मिलता है एंड कंप्लीट कलर कॉम्बिनेशन भी काफ़ी ज़्यादा सुपर्ब है। अब देखो बात करें यहाँ पे लास्ट फीचर लॉक स्क्रीन के बारे में, इसको भी आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज कर सकते हो। यहाँ पे आपको जो जेस्टर बार देखने को मिलता है बस इसको थोड़ा सा ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है एंड इसको आप इजीली अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज कर सकते हो। अब देखो बात करते हैं थीम को कैसे डाउनलोड करोगे। तो थीम को डाउनलोड करने के लिए आपको थीम स्टोर एप्लीकेशन यहाँ पे ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको ये वाली थीम डाउनलोड करना है। यहाँ पे आप नेम देख सकते हो रेड क्लाउड के नाम से देखने को मिलती है एंड ये वाली थीम डाउनलोड कर लेना। यहाँ पे आप क्रिएटर का नेम देख सकते हो। अब देखो डाउनलोड करने के बाद डार्क मोड को ऑन करना, उसके बाद ही आपको ये वाली थीम अप्लाई करना है। अब देखो बात करते हैं हमारी सेकंड नंबर की थीम के बारे में। तो ये वाली थीम एक डिफरेंट थीम है, एक मशीन स्टाइल की आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आप ओपन करोगे तो आपके सामने होम स्क्रीन कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। आइकन्स भी यार काफ़ी ज़्यादा सुपर है एंड डिफरेंट टाइप के राउंड आइकन्स देखने को मिलता है। उसी के साथ आपको जो कंट्रोल पैनल देखने को मिलता है वो कुछ ऐसा देखने को मिलेगा एंड आप देख सकते हो आपको कुछ ऐसा यहाँ पे कंट्रोल पैनल देखने को मिलता है। कंप्लीट टोगल्स भी आपको यहाँ पे चेंज देखने को मिलते हैं एंड न्यू आपके सामने यूआई देखने को मिलती है। उसी के साथ आप सिस्टम यूआई को ऑन करते हो तो आपके सामने कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको न्यू आइकन्स देखने को मिल जाते हैं एंड जो फॉन्ट आपको देखने को मिलती है वो भी काफ़ी ज़्यादा सुपर्ब है।
अभी देख सकते हो यहाँ पे आप वॉल्यूम बार को ऑन करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। साथ ही अगर आपके स्मार्टफोन में एम आई you I dialer है तो ये भी चेंज हो जाएगा। गूगल डायलर को सपोर्ट नहीं करेगा but M I U I dialer आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का देखने को मिलता है। ये वाला फीचर भी मेरे को काफ़ी ज़्यादा सुपर्ब लगा। लॉक स्क्रीन की बात करें तो आप ऑन करोगे आपके सामने कुछ ऐसी देखने को मिलेगी। सेम इसको भी आप वैसे ही कस्टमाइज़ कर सकते हो जैसे पहले वाली थीम को आपने कस्टमाइज़ किया था। एंड यहाँ पे आप कस्टम वॉलपेपर भी अप्लाई कर सकते हो। अब देखो थीम को डाउनलोड करने के लिए आपको थीम स्टोर एप्लीकेशन ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको ये वाली थीम डाउनलोड करना पड़ेगा। आप यहाँ पे नेम देख सकते हो, कार्स मशीन के नाम से देखने को मिलती है, तो ये वाली थीम डाउनलोड कर लेना। यहाँ पे आप क्रिएटर का नेम देख सकते हो। अब ये वाली भी थीम भी आपको डार्क मोड में ही अप्लाई करना है। पहले डार्क मोड को इनेबल करना, उसके बाद ही आपको ये वाली थीम अप्लाई करना है। अब देखो बात करते हैं हमारी बोनस थीम के बारे में। तो ये बोनस थीम एक डिफरेंट टाइप से आपको अप्लाई करना पड़ेगा। अब ये आपके सामने अप्लाई करोगे तो यहाँ पे एरर देखने को मिलेगा, बट उसका भी सॉल्यूशन मैं आपको बताऊंगा। पहले आप देख सकते हो कुछ ऐसे आइकन्स आपको देखने को मिलते हैं। होम स्क्रीन में ये प्रॉपर अप्लाई नहीं होगी, ना ही आपको लॉक स्क्रीन में देखने को मिलेगी, बट जो कंट्रोल पैनल है वो आपके सामने कंप्लीट चेंज हो जाएगा। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ ऐसा आपके सामने कंट्रोल पैनल देखने को मिलेगा। आप यहाँ पे ओपन करोगे तो आपके सामने D Luffy का कुछ इस टाइप का वॉलपेपर देखने को मिलेगा। एंड जो टोगल्स है वो और भी ज़्यादा सुपर्ब है। अब यहाँ पे टॉप में आपको जो स्टेटस बार देखने को मिलता है वो भी कंप्लीट यहाँ पे चेंज हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे सिस्टम यूआई की बात करें तो आप ऑन करोगे यहाँ पे भी ये अप्लाई नहीं होगी। ओनली कंट्रोल पैनल को ही आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। एंड जो आपको डायलर यूआई देखने को मिलता है उसको भी चेंज कर सकते हो। इस थीम को अप्लाई करने के बाद आप कुछ ऐसा यहाँ पे डायलर यूआई अपने फ़ोन में अप्लाई कर सकते हो। Onepiece का आपको यहाँ पे वॉलपेपर देखने को मिलेगा। आप देखो बात कर लेते हैं इस थीम को कैसे डाउनलोड करोगी। आप देखो थीम स्टोर एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपको ये वाली थीम डाउनलोड करना पड़ेगा। डी वी आर की जी फाइव के नाम से देखने को मिलती है। एंड यहाँ पे आप क्रिएटर का नेम देख सकते हो। आप देखो थीम को डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद डार्क मोड को ऑन कर लेना एंड उसके बाद my account में आ जाना। आने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलता है कस्टमाइज थीम का। अब यहाँ पे क्लिक करना। अब देखो यहाँ लॉक स्क्रीन के ऊपर अप्लाई तो नहीं होगी, ओनली स्टेटस बार के ऊपर अप्लाई कर सकते हो। इसको यहाँ पे देख सकते हो एंड डायलर पेड के ऊपर अप्लाई कर सकते हो। बस आप जैसे टैप करोगे आपके सामने फीचर इनेबल हो जाएगा, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। तो बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे किसी और डिफरेंट टाइप के टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।